Hello students, welcome to study with concepts. So दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग में हम लोगों ने सिक्स पार्ट्स देख चुके हैं या फिर सिक्स क्लासेस हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पर सेवन्थ क्लास देखेंगे इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग से रिलेटेड, जो कि आपके DFCCIL के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास रहेगी। देखिएगा यहाँ पर आज हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं मार्केटिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस। किससे रिलेटेड? मार्केटिंग से। ठीक, आज हम लोग यहाँ पर मार्केटिंग से रिलेटेड देखेंगे, ब्रांडिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, प्राइजेस से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, इस प्रकार से। ठीक है, तो चलेगा। क्लास को स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी चैनल को शेयर कर दीजिएगा और उन्हें भी सब्सक्राइब करने को कह दीजिएगा। ठीक है, जो आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा उसकी जो पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज की लिंक है, तो आप लोग लिंक पर क्लिक करके आप लोग टेस्ट सीरीज भी परचेज कर सकते हैं। चलेगा, आज की क्लास का यहाँ पर पहला question है, which is the which is a characteristic of the market? One area, presence of both buyers and sellers, single price of the commodity. Commodity मतलब क्या होता है? एक प्रोडक्ट समझ लीजिए, ठीक है। Single price of the commodity mean single price of the product. ठीक, कमोडिटी समझ नहीं आ रहा है तो प्रोडक्ट, वस्तु, या फिर ऑल ऑफ द अबव. बाजार की विशेषता इनमें से कौन सी है? तो देखिएगा, जो मार्केट होगा वो एक क्षेत्र में होगा, है ना, एक एरिया में होगा, जहां पर खरीदार और विक्रेता मींस बेचने वाला और खरीदने वाला दोनों होंगे वहां पर, है ना, उस क्षेत्र में। साथ ही साथ वहां पर जो प्रोडक्ट की जो प्राइस रहेगी वो एक सिंगल प्राइस रहेगी, चाहे वहां पर जितना भी जैसा भी वहां पर जिस भी एरिया का वहां पर मार्केट हो तो वहां पर जो भी प्रोडक्ट की जो प्राइस रहेगी वो सिंगल प्राइस रहेगी। क्लियर? तो इस सारी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये किसकी है? मार्केटिंग की है। तो बिल्कुल यहाँ पर एक एरिया में भी होगा, है ना, उसी के साथ साथ बेयर्स और सेलर्स भी होंगे उस एरिया में, और साथ ही साथ जो प्रोडक्ट का जो प्राइस होगा वो सिंगल प्राइस होगा। तो यहाँ पर ये तीनों बिल्कुल क्या है, विशेषताएं हैं मार्केट की। तो बिल्कुल यहाँ पर ऑल ऑफ द अबव आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला question देखिएगा, which of the following is a feature of perfect competition. अब परफेक्ट कंपटीशन की एक विशेषता क्या होती है हमें ये बताना है। पूर्ण प्रतियोगिता की, परफेक्ट कंपटीशन की एक विशेषता क्या होती है हमें बताना है। तो देखिएगा, परफेक्ट कंपटीशन हम बिजनेस के अकॉर्डिंग देख रहे हैं ना, परफेक्ट कंपटीशन हम किसके अकॉर्डिंग देख रहे हैं? एक बिजनेस के अकॉर्डिंग, एक मार्केट के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलो, सो ऑप्शन है यहाँ पर खरीदारों और विक्रेताओं की बड़ी संख्या होगी, बिल्कुल सही है, है ना, large numbers of buyers and sellers होंगे तो वो एक परफेक्ट कंपटीशन भी रहेगा।
Homogeneous units of the product means उत्पाद, उत्पाद की सजातीय इकाइयां होगी, बिल्कुल सही। और बाजार का यहाँ पर सही ज्ञान होना चाहिए, है ना, परफेक्ट नॉलेज भी होना चाहिए हमें मार्केट का। तो फिर जो है वो क्या कहलाएगा, कंपटीशन क्या कहलाएगा मार्केटर्स के बीच, एकदम परफेक्ट कंपटीशन यहाँ पर कहलाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका ऑल ऑफ द अबव जो है वो आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है political campaigns are generally example of. अब ये नाम से ही समझ में आ रहा है, पॉलिटिकल कैंपेन यहाँ पर क्या कह रहा है, राजनीतिक अभियान। तो राजनीतिक अभियान आमतौर पर उदाहरण होता है किसका, कॉज मार्केटिंग का, ऑर्गेनाइजेशन मार्केटिंग का, इवेंट मार्केटिंग का या फिर पर्सन मार्केटिंग का। तो जो पॉलिटिकल जो मुहिम होती है, जो पॉलिटिकल अभियान होते हैं, वो आमतौर पर एग्जाम्पल होते हैं किसके, पर्सन मार्केटिंग के। किसके एग्जाम्पल होते हैं, पर्सन मार्केटिंग के। क्लियर, तो ये तो नाम से समझ में आ रहा था, तो बिल्कुल यहाँ पर पर्सन मार्केटिंग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, a marketing philosophy summarised by the phrase a good product will sell itself, will sell itself is characteristics of the dash period. एक अच्छा उत्पाद मीन्स एक अच्छी वस्तु अपने आप बिक जाती है, है ना। एक कोई भी एक अच्छी वस्तु हो, कोई भी एक अच्छा प्रोडक्ट हो, वो अपने आप बिक जाता है। ये जो स्टेटमेंट है, या ऐसा कह लीजिए कि ये जो फ्रेज है, ये द्वारा सं, ये फ्रेज द्वारा संक्षेपित एक विपणन दर्शन डैश की अवधि की विशेषता है। तो ये हमें बताना है कि इसकी ये विशेषता है, किसका ये कैरेक्टरिस्टिक है। तो बिल्कुल किसी भी प्रोडक्ट के प्रोडक्शन का ये क्या है यहाँ पर विशेषता है, कैरेक्टरिस्टिक है। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका उत्पादन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोबारा इस चीज को हम लोग यहाँ पर पढ़ लेते हैं। एक अच्छा प्रोडक्ट अपने आप बिक जाएगा, वाक्यांश द्वारा संक्षेपित एक विपणन दर्शन डैश की अवधि की विशेषता है। किसकी विशेषता है ये? तो उत्पादन की है, प्रोडक्शन की है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। When producer, wholesalers and retailers act as a unified system, they comprise a। जब उत्पादक, थोक व्यापारी और खुदरा विक्रेता एक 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 एकीकृत प्रणाली के रूप में कार्य करते हैं तो उनमें एक डैश शामिल होता है। तो वो क्या कहलाता है? वो वर्चुअल, वो वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम कहलाता है। जब कभी भी प्रोड्यूसर हो, है ना, किसी भी प्रोडक्ट का प्रोड्यूसर हो, होलसेलर हो या रिटेलर हो, जब ये एक यूनिफाइड सिस्टम में काम करते हैं, है ना, जब ये एकीकृत प्रणाली के रूप में काम करते हैं, तो उससे यहाँ पर क्या कहा जाता है? वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम कहा जाता है। या आप ऐसा कह सकते हैं कि उस टाइम क्या होता है कि एक वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम क्या हो जाता है, जनरेट हो जाता है। क्लियर? तो बिल्कुल जब कभी भी प्रोड्यूसर, होलसेलर और रिटेलर एक यूनिफाइड सिस्टम में, एक एकीकृत प्रणाली के रूप में काम करते हैं, तो वहां पर क्या जनरेट होता है? वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम जनरेट होता है, हम ऐसा कह सकते हैं। क्लियर? तो बिल्कुल यहां पर आपका वीएमएस करेक्ट हो जाएगा। वीएमएस मतलब वर्टिकल मार्केटिंग सिस्टम। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the strategic marketing planning tool. अब ये तो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं पहले की क्लास में। निम्न में से कौन एक एक रणनीतिक विपणन योजना उपकरण है? तो देखिएगा जो हम लोगों ने पहले भी ये चीज़ पढ़ चुकी है कि स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग टूल क्या होता है, जो बॉस्टन कंसल्टिंग जो ग्रुप है वो है ना, स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग प्लानिंग टूल क्या होता है, मार्केट शेयर, या हम ऐसा कह सकते हैं market growth matrix. Market growth matrix मतलब बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप, हम लोगों ने पढ़ा है ना बीसीजी मैट्रिक्स, तो बिल्कुल वही आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि which of the following is a strategic marketing planning tool, the answer is market share या फिर मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स। क्लियर, इसकी जगह अगर बीसीजी मैट्रिक्स भी लिखा होता तो भी सही रहता। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज डाइवर्सिफिकेशन, विविधीकरण क्या होता है? तो देखिएगा डाइवर्सिफिकेशन का हमें यहाँ पर सिंपल मीनिंग बस बताना है, एक्चुअल में होता क्या है। तो बिजनेस में डाइवर्सिफिकेशन का मतलब क्या होता है कि नए प्रोडक्ट्स, है ना, नए मार्केट्स के लिए नए प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन करना। क्लियर, नए मार्केट्स के लिए नए प्रोडक्शन, नए प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन करना। कहने का मतलब ये है कि नए मार्केट्स में या नए मार्केट्स के लिए किसी भी वस्तु का, किसी भी वस्तु का मतलब किसी भी नए वस्तु का उत्पादन करना। क्लियर, वो आपका क्या कहलाएगा यहाँ पर, डाइवर्सिफिकेशन कहलाएगा, विविधीकरण कहलाएगा। सो, यहाँ पर सिंपल लिखा है कि what is diversification, so new products for new markets, नए मार्केट्स के लिए नए प्रोडक्ट्स। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। The process that turns marketing strategies and plans into marketing actions in order to accomplish strategic marketing objective is called. रणनीतिक विपणन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए मार्केटिंग रणनीतियों और योजनाओं को मार्केटिंग क्रियाओं में बदलने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, हमें ये बताना है। सो देखिएगा, इस प्रक्रिया को कहा जाता है क्या, marketing implementation. The process that turns marketing strategies and plans, है ना, वो प्रोसेस जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज और प्लान्स को क्या करती है, कन्वर्ट करती है, किसमें, मार्केटिंग एक्शंस में। क्लियर, किसमें, मार्केटिंग एक्शंस में, in order to accomplish strategic marketing objectives, है ना। तो उसे हम क्या क्या कहते हैं, मार्केटिंग इंप्लीमेंटेशंस कहते हैं या विपणन कार्यान्वयन कहते हैं। क्लियर, तो बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मार्केटिंग इंप्लीमेंटेशन। चलेगा। Dash is a strategy of using a successful brand name to launch a new or modified product in a new category. Dash एक नई श्रेणी में एक नया या संशोधित उत्पाद लॉन्च करने के लिए एक सफल ब्रांड नाम का उपयोग करने की रणनीति है। तो देखिएगा जो ब्रांड एक्सटेंशन होता है, है ना, ये ये ब्रांड एक्सटेंशन क्या है, एक स्ट्रेटेजी है, है ना, एक स्ट्रेटेजी है। किस चीज़ के लिए? तो ब्रांड एक्सटेंशन एक स्ट्रेटेजी होती है कि किसी भी किसी भी उत्पाद को लॉन्च करने के लिए, किसी भी प्रोडक्ट को सक्सेसफुली लॉन्च करने के लिए, है ना, और उसे एक सफल ब्रांड बनाने के लिए ये जो स्ट्रेटेजी है यूज़ की जाती है। तो बिल्कुल ये आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, brand extension. So brand extension is a strategy of using a successful brand name to launch a new और modified product in a new category. ठीक, आगे बढ़ते हैं। The stage is the product life cycle that focuses on expanding market and creating product awareness and trial is the introduction stage. तो देखिएगा वो स्टेज, वो स्टेज जहां पर प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, अब प्रोडक्ट लाइफ साइकिल हम लोग पहले ही क्लासेस में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो वो स्टेज जहां पर प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पर क्या किया जाता है, फोकस किया जाता है, किस पर, कि हम मार्केट को भाई कैसे फैलाएं, है ना, हम हमारे मार्केट को कैसे फैलाएं, हम कैसे नए प्रोडक्ट्स को यहाँ पर क्रिएट करें और कैसे अवेयरनेस जगाएं उस प्रोडक्ट के लिए, क्लियर, और कैसे हम उसका यहाँ पर ट्रायल लें। तो वो आपकी स्टेज क्या कहलाती है, वो इंट्रोडक्शन स्टेज कहलाती है। वो आपकी कौन सी स्टेज कहलाएगी, इंट्रोडक्शन स्टेज कहलाएगी। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। देखिए जितने भी यहाँ पर हम मार्केटिंग के क्वेश्चंस देखेंगे वो क्वेश्चंस सब ऐसे ही रहेंगे जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं। जो आप प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं वही सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आपको exam में भी देखने को मिलेंगे। क्लियर, और वही क्वेश्चंस हम यहाँ पर कर भी रहे हैं। सो, अगला question है, cost of setting up a warehouse is considered as dash cost and cost of overtime paid to workers is considered as a dash cost. गोदाम स्थापित, है ना, जो वेयर हाउस होता है, जो गोडाउन होता है, जो गोदाम होता है, सो गोदाम स्थापित करने की लागत को फिक्स्ड लागत के रूप में माना जाएगा, मतलब एक स्थिर रहेगा, है ना, स्थिर लागत के रूप में माना जाता है। और श्रमिकों को, है ना, श्रमिक मतलब क्या, वर्कर्स, और वर्कर्स को भुगतान किए गए ओवर टाइम की लागत को वेरिएबल लागत के रूप में जाना जाता है। वेरिएबल मतलब अस्थिर, है ना, जो पैसा जो है इनका जो वर्कर्स का जो अमाउंट है वो चेंज होते रहता है, लेकिन गोदाम का जो गोडाउन का जो अमाउंट रहेगा वो क्या रहेगा, फिक्स्ड रहेगा, मतलब इतना अमाउंट देना है तो हर महीने इतना अमाउंट ही लगेगा। लेकिन वर्कर्स का ओवर टाइम के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या रहेगा, अमाउंट जो है वो चेंज होते रहेगा। तो बिल्कुल cost of setting up a warehouse is considered as fixed fixed cost and cost of overtime paid to workers is considered as a variable cost. तो बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपका आ जाएगा फिक्स्ड कॉस्ट, अगर वेयर हाउस की बात हो रही है तो फिक्स्ड कॉस्ट, और अगर वर्कर्स की बात हो रही है तो variable cost according to overtime. ठीक है, चलो लॉजिस्टिक का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर सिंपल वे में हमें बताना है। तो देखिएगा logistic means production, flow of goods, consumption या फिर मार्केटिंग चैनल। तो देखिएगा लॉजिस्टिक का मतलब होता है फ्लो ऑफ गुड्स। अभी फ्लो ऑफ गुड्स कैसे समझ में नहीं आ रहा है, बट आंसर ये है। तो देखिएगा एक बार यहाँ पर लॉजिस्टिक समझ लो। देखो लॉजिस्टिक क्या है, एक प्रोसेस है। किस चीज़ की प्रोसेस? कि भाई बिजनेस में कोई भी बिजनेस हो या कोई भी मैन्युफैक्चरिंग आपकी कंपनी हो, उसमें प्लान करना, इंप्लीमेंट करना, कंट्रोल करना, इफेक्टिव फ्लो एंड स्टोरेज, है ना, किस किस प्रकार से हम प्रोडक्ट को स्टोर करेंगे, किस प्रकार से हम उस प्रोडक्ट की सर्विस देंगे, किस प्रकार से हम उस प्रोडक्ट को डिलीवरी, जहां पर डिलीवरी करनी है वहां तक हम कैसे पहुंचाएंगे, मीन्स ट्रांसपोर्टेशन भी इसमें क्या है, इंक्लूड है। Related information from point of origin to the point of consumption of the purpose, ये आपका यहाँ पर क्या कहलाता है, लॉजिस्टिक कहलाता है। हिंदी में भी पढ़ लो। उद्देश्य के लिए मूल स्थान से उपभोग उपभोग के स्थान तक वस्तुओं, सेवाओं और संबंधित सूचनाओं के कुशल, प्रभावी प्रवाह और भंडारण की योजना बनाने, लागू करने और नियंत्रित करने की प्रक्रिया होती है। क्लियर? तो बिल्कुल यहाँ पर फ्लो ऑफ गुड्स आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये आपकी जो है ये लॉजिस्टिक की यहाँ पर क्या लिखी है, सिंपल डेफिनेशन लिखी है अकॉर्डिंग टू बिजनेस या अकॉर्डिंग टू मार्केट। क्लियर? चलो, Logistic management is a part of, logistic management जो होता है वो किसका पार्ट है? तो ध्यान रखिएगा जो लॉजिस्टिक मैनेजमेंट होता है वो एससीएम का पार्ट होता है। एससीएम मतलब सप्लाई चेन मैनेजमेंट, ये हम लोग पहले ही क्लासेस में पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, मार्केटिंग बज़ का मतलब क्या होता है? तो देखिएगा मार्केटिंग बज़ का मतलब होता है वायरल मार्केटिंग। अब ये viral marketing, virtual marketing, social marketing, ये सारी चीज़ें हम लोग प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं। अगर वायरल मार्केटिंग समझ में नहीं आ रहा है तो अगला question देख लो। बाकी इस question का आंसर क्लियर है ना, marketing buzz is means viral marketing. अब इस question का आंसर देखो, किसी ब्रांड छवि बनाने के लिए इंटरनेट पर सोशल नेटवर्क का उपयोग करने की टेक्निक क्या कहा जाता है? कहने का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ को हमें यहाँ पर क्या करना है, लोगों तक पहुँचाना है और अपना इस प्रोडक्ट में, अपना इस कंपनी में हमारी ब्रांड बनाना है लोगों के सामने, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम सोशल नेटवर्किंग साइट पर या इंटरनेट पर हम लोग क्या करेंगे, इंटरनेट या सोशल नेटवर्किंग साइट का हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे, है ना। हम नेटवर्किंग साइट्स पर हम लोग क्या करेंगे, हमारे प्रोडक्ट्स के बारे में बताएंगे, हम उसकी एडवर्टाइज देंगे। तो बस यही टेक्निक क्या कहलाती है, ये वायरल मार्केटिंग कहलाती है। यही टेक्निक क्या कहलाती है, वायरल मार्केटिंग कहलाती है। और जो आपका मार्केटिंग बज़ होता है, वो मार्केटिंग बज़ का मतलब भी क्या होता है, वायरल मार्केटिंग ही होता है। क्लियर? चलो, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not included in the function of physical supply. अब देखिएगा निम्न में से कौन सा भौतिक आपूर्ति के कार्य में शामिल नहीं है। तो देखिएगा जो फिजिकल सप्लाई के जो फंक्शंस हैं वो क्या होता है कि भाई किसी भी प्रोडक्ट को स्टोर करना, है ना, किसी भी प्रोडक्ट को फिर पैके, पैकेजिंग करना, मीन्स किसी भी प्रोडक्ट को पैक करना, किसी भी प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करना जहां पर उसे डिलीवर करना है। तो ये प्रोडक्ट का स्टोरेज, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब क्या कहलाता है, फिजिकल सप्लाई कहलाता है। क्लियर हो गया। लेकिन स्टैंडर्डाइजेशन जो होता है, मानकीकरण होता है, ये फिजिकल सप्लाई के फंक्शन में नहीं आता है। तो इसलिए यहाँ पर नॉट इंक्लूडेड पूछा था, तो इसलिए हमारा यहाँ पर आंसर स्टैंडर्डाइजेशन हो जाएगा, मानकीकरण हो जाएगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं। Dash prices refers to the dash prices refers to the high initial price charged when a new product is introduced in the market. Dash मूल्य का तात्पर्य उच्च प्रारंभिक मूल्य से है जो कोई नया उत्पाद बाजार में पेश किया जाता है। अब देखिएगा उस प्राइस को हम लोग क्या कहते हैं, जब कभी भी बाजार में कोई नया प्रोडक्ट आता है तो उसका जो प्राइस रहता है वो बढ़ के रहता है, है ना। तो उस प्राइस को हम लोग क्या कहते हैं, उस प्राइस को हम लोग स्कीमिंग प्राइस कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, स्कीमिंग प्राइस कहते हैं। क्लियर। आगे बढ़ते हैं। Super market is also known as, तो जो सुपर मार्केट होता है वो क्या कहलाता है, तो super market is also known as self service store. Clear. जैसे कि आप लोगों ने विशाल मेगा मार्ट वगैरह सुना होगा, है ना, डी मार्ट वगैरह सुना होगा, तो ये सुपर मार्केट है आपके। Super market is also known as self service store. आगे बढ़ते हैं। एमपीआर का हमें यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है, तो एमपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, marketing public relation. Very important question, SSC में दो तीन बार पूछा जा चुका है। सो एमपीआर का यहाँ पर फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, मार्केटिंग पब्लिक रिलेशंस। अगला question है, the term meta marketing was first used by. जो टर्म है कौन सी, मेटा मार्केटिंग, तो ये सबसे पहले ये टर्म यूज किया था किन्होंने, ये किया था यूगिन जे कैली ने। किसने, Eugene J Kelly. So the term meta marketing was first used by Eugene J Kelly. अगला question है, social marketing is used as an instrument to achieve the goals of. अब ये तो नाम से समझ में आ रहा है कि social marketing is used as an instrument to achieve the goal of. सामाजिक विपणन का उपयोग डैश के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक उपकरण के रूप में किया जाता है, है ना। तो किसके लक्ष्यों को, किसके गोल्स को प्राप्त करने के लिए, तो सोसाइटी के गोल्स को, क्लियर, समाज के गोल्स को। तो बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, सोसाइटी। ये सोशल मार्केटिंग से यहाँ पर आप लोग सोसाइटी यहाँ पर जो है याद रख सकते हैं। क्लियर। चलो अगला question, The process of introducing higher quality products by manufacturer is called. एक निर्माता द्वारा उच्च गुणवत्ता वाले उत्पादों को पेश करने की प्रक्रिया। बहुत इजी है, बहुत बार आपने ये नाम सुना है, बहुत बार ये चीज़ डेली लाइफ में सुनी है। क्या कि भैया वो प्रोसेस जहां पर मैन्युफैक्चरर के द्वारा हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स को क्या किया जाता है, बनाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, ट्रेडिंग अप। और ट्रेडिंग अप अगर समझ में नहीं आ रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि महंगा व्यापार करना। कैसा? महंगा व्यापार करना, है ना। अच्छा, महंगा व्यापार करना, महंगा व्यापार तभी होगा जब प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो हायर रहेगी, है ना। जितनी ज़्यादा प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी रहेगी उतना ज़्यादा आपका जो है व्यापार भी महंगा ही होगा, है ना। तो बिल्कुल यहाँ पर ट्रेडिंग अप के उससे हम लोग यहाँ पर ध्यान में रख सकते हैं। The process of introducing higher quality products by a manufacturer is called trading up. Clear? आगे बढ़ते हैं। अगला question है, dash is the marketing and financial value associated with a brand's strength in a market. Dash एक बाजार में एक ब्रांड की ताकत से जुड़ा विपणन और वित्तीय मूल्य है, जिसे हम क्या कहते हैं, brand equity. Clear? Brand equity क्या है? एक मार्केट में एक ब्रांड की जो पावर है, जो ताकत है, उससे जुड़ा एक क्या है, अम, उससे जुड़ा एक मार्केटिंग और एक फाइनेंशियल वैल्यू है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, अब ये देखो, ये अब भी हम लोगों ने यहाँ पर किया, transportation belongs to dash function of marketing. अब भैया जो ट्रांसपोर्टेशन होता है या कह लो पैकेजिंग होती है या स्टोरेज होता है, है ना, ट्रांसपोर्टेशन, पैकेजिंग या फिर स्टोरेज, है ना, तो वो आपका कौन सा फंक्शन में कहलाता है, वो आपके फिजिकल सप्लाई में आता है। किस चीज़ का ये फंक्शन है? फिजिकल सप्लाई का फंक्शन है। दिखाऊं ये वाला question, अब भी हम लोगों ने यहाँ पर करा ये, ये देखिए ये वाला, which of the following is not included in the function of physical supply. तो फिजिकल सप्लाई के कौन कौन से यहाँ पर फंक्शंस हैं? स्टोरेज, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्टेशन, बस यही चीज़ यहाँ पर पूछी थी। Transportation belongs to physical supply function of marketing. Clear? अब ट्रांसपोर्टेशन की जगह अगर यहाँ पर स्टोरेज लिखा रहता है या पैकेजिंग लिखा रहता तब भी आपका आंसर फिजिकल सप्लाई ही होता। ठीक है दोस्तों, चलिए, सो ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस। क्लियर? इसकी जो पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया भी है वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए, सो अगर आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा आज की क्लास कैसी लगी। और अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए, सो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।